Hey friends, welcome back to my YouTube channel. So आप लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। जैसा कि मैंने पहले वीडियो में बताया था कि Lucknow University कुछ अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज की Choice filling ऑप्शन 25 तारीख से ओपन कर देगा। सो आज 25 तारीख है और Lucknow University ने अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम जैसे कि b.el.ed, bsc agriculture और bjmc की Choice filling ऑप्शन खोल दिया है। तो चलिए इस वीडियो में मैं आपको step by step बताऊंगी कि आप Choice filling कैसे कर सकते हैं और Choice filling में होने वाली गलतियों को आप कैसे ध्यान में रख सकते हैं। सो वीडियो आगे देखने से पहले ऐसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिए। सबसे पहले हम Lucknow University की वेबसाइट को ओपन करेंगे। सो आप लोग के लिए डायरेक्ट लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, आप डायरेक्ट वहां से जाके ओपन कर सकते हैं। कुछ इस तरह से आपके सामने स्क्रीन ओपन होगा। आप देख सकते हैं राइट साइड पे Merit list का ऑप्शन दिया है और लेफ्ट साइड पे Choice filling का ऑप्शन दिया है। So left side choice filling option पे आप क्लिक करेंगे, इस तरह से स्क्रीन आपके सामने आ जाएगा जिसमें रजिस्ट्रेशन आईडी, पासवर्ड और कैप्चा मांगा होगा। सो पहले जब आपने एप्लीकेशन फॉर्म रजिस्टर किया होगा सो आपको रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड मिला होगा, उसे यहाँ पे एंटर कर दीजिए। Then captcha भी एंटर कर दीजिए कैलकुलेट करके, फिर लॉग इन कर दीजिए। लॉग इन करने के बाद कुछ इस तरह से आपके सामने स्क्रीन आ जाएगा जहाँ पे आपको लेफ्ट साइड दिख रहे होंगे दो option, submit counselling fees then choice filling. So सबसे पहले आप सबमिट करेंगे काउंसलिंग फीस, उसके बिना Choice filling का ऑप्शन नहीं खुलेगा। राइट साइड आपकी सारी इन्फॉर्मेशन आ जाएगी, आपका name, father's name, email ID, gender, category, then declaration लिखा होगा, उसके नीचे एक छोटा सा बॉक्स बना होगा, उसे आप क्लिक करेंगे और आगे प्रोसीड करेंगे। फिर आगे आप देखेंगे जहाँ पे आपकी टोटल फीस लिखी होगी 200 प्लस 500। 200 जो होती है वो रजिस्ट्रेशन फीस होती है और 500 जो होती है वो एडवांस कोर्स फीस होती है। तो जिन बच्चों को कॉलेज अलॉट नहीं हो पाता है उनके 500 रुपीज़ वापस आ जाते हैं, रिफंड हो जाते हैं। लेकिन अगर आपको कॉलेज अलॉट हो गया तो ये 500 रुपीज़ आपकी कोर्स फीस में कट जाते हैं। और मान लीजिए आपको पेमेंट में कोई दिक्कत हो रही है, आपको एरर बता रहा है और पेमेंट हो चुकी है, तो इसमें नोट भी लिखा है कि 24 घंटे तक आप वेट करिए। फिर नीचे एक टेक्निकल नंबर दिया है, उस पर आप कॉल करके क्वेरी कर सकते हैं। लेकिन मेरी एडवाइस यही है कि जब नेटवर्क अच्छा हो तभी आप पेमेंट करिए। सो ये कोर्स फीस और रजिस्ट्रेशन फीस मिला के टोटल 700 रुपीज़ आपको सबमिट करने होते हैं Choice filling के लिए। सो अब यहाँ से आगे हम प्रोसीड करेंगे तो हमें पूरा पेमेंट इन्फॉर्मेशन लिख के आ जाएगा, जहाँ पे आपको पेमेंट के लिए कई सारे ऑप्शन दिखाई देते हैं, जैसे कि credit card, debit card, net banking, UPI और पे लेटर का भी ऑप्शन होता है। सो यहाँ पे हम यूपीआई से करेंगे। सो यूपीआई सिलेक्ट करके आपको अपना यूपीआई आईडी नंबर डालना है। आपको किसी से भी कर देना है जिससे आप एलिजिबल हो और फिर मेक पेमेंट कर देना है। सो पेमेंट की रिसिप्ट आप प्रिंट करके रख लीजिएगा। उसके बाद Choice filling का ऑप्शन खुल जाता है। सो Choice filling पे हम जाएंगे। सो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, Choice filling बहुत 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 इंपॉर्टेंट है और आपको ध्यान रख के ही अपने कॉलेजेस को सिलेक्ट करना है। सो यहाँ पे मैं b.el.ed के कॉलेजेस दिखा रही हूँ।
तो आप यहाँ पे देख सकते हैं प्रोग्राम भी लिखा हुआ है और कॉलेजेस भी लिखे हुए हैं और ऐड का ऑप्शन भी है। सो टोटल 19 कॉलेजेस हैं, इनमें से आप जो चाहें वो ऐड कर सकते हैं। अब इस वक्त ध्यान रखने वाली ये बात है कि आपको जो पहला कॉलेज चाहिए उसे आप फर्स्ट प्रेफरेंस में रखेंगे, लेकिन अपने मार्क्स को, अपनी रैंक को ध्यान में रखते हुए रखिएगा, बिकॉज हर एक कॉलेज में 50 से 25 सीट्स होती हैं, तो जिन बच्चों की रैंक अच्छी होगी उन्हें अच्छे कॉलेज के लिए जल्दी प्रेफरेंस मिलेगा। तो आप दो तीन कॉलेज सिलेक्ट कर सकते हैं अपने प्रेफरेंस वाइज, जो आपको सही लगे। और ये मेरा पर्सनल व्यू है कि अभी 27 तक काउंसलिंग होगी, सो उससे पहले जो आप कॉलेज सिलेक्ट कर रहे हैं वहाँ पे जाके विजिट करिए, वो कॉलेज कैसा है वो आप देख सकते हैं। तो कॉलेज सिलेक्ट करने के लिए कॉलेजेस के सामने ऐड का ऑप्शन है, उस पर आप क्लिक कर सकते हैं और नीचे आपके सिलेक्टेड कॉलेजेस ऑर्डर वाइज आ जाएंगे। आप चाहें तो सिलेक्टेड कॉलेज को रिमूव भी कर सकते हैं, जो रिमूव ऑप्शन रेड कलर में दिख रहा है वहाँ से। और सोच समझ के ही पूरा प्रेफरेंस भरिएगा। और अगर आपका फाइनल हो गया है तो सेव एंड प्रोसीड करिए, लेकिन ये बात ध्यान में रखिएगा कि सेव एंड प्रोसीड करने के बाद आप लॉक कर देंगे कॉलेज, उसके बाद कुछ नहीं हो सकता है। सोच समझ के अपने कॉलेज अपना प्रेफरेंस रखिएगा। ये भी हो सकता है सेव एंड प्रोसीड करने के बाद आपको सर्वर एरर दिखाए, तो कोई बात नहीं, आप दोबारा ट्राई कर सकते हैं, बाद में भी ट्राई कर सकते हैं, वो सर्वर इशू की वजह से हो सकता है। और अब आगे सेव एंड प्रोसीड करने के बाद आपको सक्सेस का नोटिफिकेशन आ जाएगा, इस तरह से लिख के आएगा program and institution has been saved successfully. यहाँ पे आप ओके पे क्लिक करेंगे, देन लॉक योर चॉइसेस का ऑप्शन आएगा, देन उसे आप क्लिक करके अपनी चॉइस लॉक कर देंगे और यहाँ से आप अपनी चॉइसेस को देख भी सकते हैं और प्रिंट भी कर सकते हैं। फिर इसे करने के बाद आपको एक फिर नोटिफिकेशन आएगा सक्सेस का, जिसमें लिखा होगा program and institution choice has been successfully locked. Then आप ओके पे क्लिक करेंगे और आपका Choice filling भर जाएगा। और आप अपना इन्फॉर्मेशन साइड में प्रिंट का ऑप्शन होगा, उसे प्रिंट करके सेव कर लीजिए। सो ये तो बात हो गई Choice filling की। अब मैं आपको जो बताने वाली हूँ आप ध्यान से सुनिएगा। जब आपको कॉलेज मिल जाएगा, आपको कॉलेज सीट अलॉट हो जाएगी, उस वक्त भी बच्चे बहुत बड़ी गलती करते हैं, उसकी मैं अलग वीडियो बनाऊंगी। सो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को हिट कर सकते हैं। सो जैसे ही मैं वो वीडियो डालूंगी आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाएगी। सो हमने यहाँ पे आपको full information step by step दे दिया है कि आप Choice filling कैसे कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा एंड कमेंट करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। Till then bye bye.